Hello and welcome everyone. कल दो न्यूज़ आर्टिकल्स आए जिसके कारण स्टूडेंट्स में फिर से पैनिक का माहौल आ गया, जिसमें ये लिखा गया था कि नीट के एग्जाम को अगस्त तक करा दिया जाए और जेईई मेंस को जुलाई और अगस्त के बीच में करा दिया जाए, क्योंकि यूनियन मिनिस्ट्री चाहती है कि एग्जाम को जितनी जल्दी करा दें उतना अच्छा होगा स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है, तो इन आर्टिकल्स पे ही हम डिटेल में आज बात करने वाले हैं यहाँ पे। ठीक है, तो क्या है बेटा, आर्टिकल है कि Amid the decline in the coronavirus cases, the National Testing Agency is no longer in favor of postponing JEE Main 2021 and NEET 2021 examination. ठीक है, दूसरा क्या करा है, अकॉर्डिंग टू सोर्सेस, अब इनके सोर्सेस बड़े सही होते हैं, according to sources Union Ministry of Education is planning to hold JEE Main exam and NEET 2021 exam between July and August. मतलब कि जुलाई और अगस्त के बीच में इन एग्जाम को कंडक्ट करा दिया जाए। ठीक है, यही सेम आर्टिकल आपको दैनिक जागरण में भी मिल जाएगा, यही सेम आर्टिकल आपको टीओआई में भी मिल जाएगा, यही सेम आर्टिकल आपको बहुत सारे न्यूज चैनल्स में मिल जाएंगे। ठीक है, ये वही वाली कहानी होती है कि किसी एक ने बोला सबने छापा। ठीक है बेटा, अब इसके क्रेडिबिलिटी पे आते हैं, इस न्यूज के ऑथेंटिसिटी पे आते हैं। लास्ट ईयर भी आपने देखा होगा जी, जी न्यूज में एक बार डॉक्टर रमेश पोखरियाल आए थे, डीएनए का ही ये था, ये जो डीएनए देख रहे हो आप, इसी डीएनए का एक आर्टिकल था और उसी में डॉक्टर रमेश पोखरियाल लाइव आया था और जहां पे हंगामा मच गया था और मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि मैंने डेट बोला था कि ये नहीं पॉसिबल है लॉजिकली बात करें तो। तो बेटा अगेन मैं अभी फिर से आपको बोल रहा हूं, this is not logically possible. एक बार को मैं मान सकता हूं कि जेईई मेंस का एग्जाम आपका आ, हो जाए जुलाई में, जेईई मेंस का एग्जाम आपका हो जाए अगस्त में, क्योंकि जेईई मेंस के फॉर्म भरे जा चुके हैं। लॉजिस्टिकली नीट का एग्जाम आज से दो महीने तक के डिस्टेंस में इंटरवल पे ही कराया जा सकता है। अगर सब कुछ आज भी हो जाता है तो भी एग्जाम कराने में बेयर मिनिमम दो महीने लगेंगे, क्योंकि बेटा कोविड के सिनेरियो को रख के तैयारी भी उसी हिसाब से करनी पड़ेगी। ठीक है, वैक्सीनेशन ड्राइव बहुत तेज रफ्तार से चल रहे हैं, जेईई मेन के एग्जाम होने हैं, अगस्त में सीबीएसई के भी एग्जाम होने हैं जिन बच्चों का रिजल्ट से सेटिस्फैक्शन नहीं आएगा। ठीक है, तो वो एस्पेक्ट को भी आपको लेके रखना है। अभी तो सीबीएसई का रिजल्ट अनाउंस होगा, सीबीएसई का रिजल्ट जब अनाउंस होगा तो उस पर बवाल मचेगा, उस पर बवाल मचेगा और अगस्त में सीबीएसई के बचे हुए एग्जाम्स कराने पड़ेंगे। बहुत बच्चे होंगे जो अपने रिजल्ट से सेटिस्फाइड नहीं होंगे, बहुत बच्चे होंगे जिनको ट्वेल्थ में प्री बोर्ड में मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे, बहुत बच्चे होंगे जिनकी क्लास इलेवन खराब हो जाता है। मेरा खुद का क्लास इलेवन खराब हुआ था और मेरे ट्वेल्थ में 94.6% मार्क्स थे। अगर इस मार्किंग के बेसिस पे मैं सीबीएसई में जाता तो मेरा तो बैंड बच जाता। तो please be focus, do not do not go for speculation. Again मैं वही रिपीट कर रहा हूं बेटा, do not go for speculation. आप पढ़ते रहिए, आप पढ़ते रहिए तभी आपका भला हो पाएगा, नहीं तो बहुत दिक्कत में आप फंस जाएंगे। Please try to understand, please try to understand. I request all of you Not to create panic, not to spread panic. ये आर्टिकल्स ऐसे रोज आएंगे, ठीक है, ये आर्टिकल्स ऐसे रोज आएंगे, पर जब तक डॉक्टर रमेश पोखरियाल खुद से नहीं बोल देते आप इन आर्टिकल्स पे विश्वास मत रखिए। This is what I am trying to make you understand. देखो जितना आप पैनिक करोगे, जितना दिन आप बर्बाद करते जा रहे हो, उतना दिन आप करीब आते जा रहे हो एग्जाम के, ठीक है। देखो कुछ बातें मैं बहुत क्लियरली बता देता हूं। एम्स का एग्जाम अगस्त में, मतलब नीट का exam first week of August में नहीं होगा, ठीक है। जो, जो प्लान आप जो ले, 1 अगस्त को नीट का एग्जाम पॉसिबल नहीं हो सकता है, फुल स्टॉप, ठीक है, ये इंपॉसिबल है, ठीक। क्या हो सकता है सर? तो या तो भैया फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर करा लो, सेकेंड वीक ऑफ सितंबर करा लो, this is the closest probability जो हो, ठीक है। तो आपके पास है बेटा अभी से भी, जिस दिन डेट अनाउंस होता है उस दिन से 60 दिन का टाइम है आपके पास। तो प्लीज मेंटली अपने आप को उसी हिसाब से प्रिपेयर कीजिए और फोकस कीजिए। परेशान होइएगा तो किसी का भला नहीं होगा। नीट का एग्जाम अगस्त में हो, सितंबर में हो, तो भी आपको कोई फायदा नहीं होगा। Make the best use of this opportunity और उस पर फोकस कीजिए। इन आर्टिकल्स के चक्कर में पड़िएगा तो बहुत ज्यादा परेशान होंगे। Please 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 I request all of you, ठीक है। पैनिक का माहौल आप क्रिएट करते हो और फिर बहुत बच्चे परेशान हो जाते हैं और उनकी पूरे दिन की प्रोडक्टिविटी खराब हो जाती है। तो please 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 focus on the same, ठीक है। बाकी आप परेशान हो रहे हैं, आप पढ़िए ना भाई, बायोलॉजी की क्लासेस आपकी यहाँ क्रैश कोर्सेज हो रही है, फिजिक्स की क्रैश कोर्स हो रही है, आप उसको कीजिए। और कुछ भी ऐसा कुछ अपडेट, कुछ अगर ऑफिशियल आ जाता है तो ये टेलीग्राम चैनल देखो, ये टेलीग्राम चैनल है in the name of doctor Anand Mani, Telegram channel है in the name of doctor Anand Mani. आप क्या कीजिए, टेलीग्राम सर्च कीजिए, डॉक्टर आनंद मनी सर्च कीजिए, देखिए डॉक्टर आनंद मनी आ गया, ठीक है। टेलीग्राम सर्च कीजिए, डॉक्टर आनंद मनी सर्च कीजिए और इसको ज्वाइन कर लीजिए, इसको ज्वाइन कर लीजिए। अब देखो मैंने सब कुछ यहाँ पे, ये आपको यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाता है। आप देखो, देखो जो भी देखोगे ना आपको सब कुछ मिल जाता है। अगर नीट के कोई अपडेट है तो नीट पे अपडेट आपको मिल जाता है, कुछ रिवीजन है कुछ रिवीजन आपको मिल जाता है, सारे लेक्चर्स मिल जाते हैं। मतलब one lakh twenty eight thousand students have already join, कुछ तो फायदा हो रहा होगा उनको। तो आप कुछ भी अपडेट हो इस टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा। प्लस बेटा मेरा क्रैश कोर्स चल रहा है, कल से मैं पूरी प्लांट फिजियोलॉजी कराने वाला हूं 5 दिन में। प्लांट फिजियोलॉजी मतलब 12 क्वेश्चन, 12 क्वेश्चन मतलब 48 मार्क्स टू 50 मार्क्स आप इंश्योर कर सकते हैं आपकी मुट्ठी में आ जाए। तो कल सुबह 9:30 बजे मुझसे मिलिए, इन चक्करों में मत पड़िए और पढ़ाई करते रहिए। आपके पास सारे रिसोर्सेस हैं, everything is free of cost. आप ये बहाना नहीं बना सकते हो कि आपकी फाइनेंशियल बैकग्राउंड के कारण आपका पढ़ाई नहीं हो रहा। आपकी सारी क्लासेस लाइव हो रही है। मैंने 3 बार सिलेबस कंप्लीट कराया, फिर भी मैं लाइव अभी आपको पढ़ा रहा हूं चौथी बार, जस्ट because आप तो, मैं तो छोड़ सकता था कि आप रिकॉर्डिंग पे पढ़ लो, बट जस्ट because कि आप इंगेज रहे, आप मेरे साथ लाइव पढ़े, इससे ज्यादा बेटा कोई कुछ नहीं कर सकता। तो प्लीज फोकस, प्लीज स्टडी, मत पढ़ो इसमें, This is what I have to say. I am really frustrated about this. I know you are also, I know आप बहुत परेशान होंगे, अनसर्टेनिटी आपको बहुत ज्यादा बिटर बना देता है, मुझे सब पता है, लेकिन try to understand what I am saying. Last time भी मैंने जो बोला था वो मोर और लेस सही हो गया था। So please try to understand whatever I am saying. जब प्रोबेबिलिटी नहीं थी पोस्टपोन होने की तो मैंने नहीं बोला था, अभी जब प्रोबेबिलिटी है पोस्टपोन होने की तो मैं बता रहा हूं आपको, लेकिन आप स्पेक्यूलेट करने में टाइम वेस्ट मत करो, या तो इग्नोर मार लो, ठीक है, या मेरी बात मान लो। इधर वे कल सुबह साढ़े नौ बजे मुझसे मिलो, ठीक है। जो भी बच्चे कल सुबह साढ़े नौ बजे आ रहे हैं, कमेंट सेक्शन में चैलेंज एक्सेप्टेड डालेंगे और शुरू करेंगे इन क्लासेस को। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जहां पे आपको notes, PDF, mind map, practice paper, lectures, पूरा क्रैश कोर्स है बेटा बायोलॉजी का सौ घंटे का। अगर आप ये सौ घंटे मुझे डिवोट कर देते हैं, कल से भी अगर आप सुबह साढ़े नौ बजे आते हैं तो आप नीट फोड़ देंगे। Try to understand again, I am repeating this again and again, please be focus, please be focus, तभी आप अच्छा कर पाएंगे। All the best.